यूट्यूब दर्शकों को jayasreenivasan guruji का नमस्कार। आप सबको kaala nirnaya कार्यक्रम के लिए स्वागत सुस्वागत है। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः, गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। जय सिद्धि विनायका, जय sharabeshwar, जय महावतार baba, जय श्री राम, जय भारत। कैसे हैं दोस्तों आप सब लोग? सब लोग अच्छे हैं ना, ठीक ठाक है ना? चलो आज हम बात करने जा रहे हैं मिथुन राशि वालों के बारे में बात करने जा रहे हैं। मई महीने कैसे रहते हैं उन लोगों का राशिफल। सो आप सब लोग Jayasreenivasan TV YouTube channel, Hindi channel subscribe कीजिएगा। वैसे ही हम कन्नड़ा, तेलुगु, तमिल, हिंदी वर्कशॉप पांच चैनल चला रहे हैं, वो पांच चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना सभी वीडियो को लाइक कीजिएगा, इसके साथ साथ ज़रूर कमेंट कीजिएगा करके बोलते वीडियो के अंदर चलते हैं। मिथुन राशि वालों के लिए मई महीना कैसे रहता है, इसके लिए तो पहले हम देखते हैं चार राशि कुंडलियों को। One five two thousand twenty two, ten five two thousand twenty two, nineteen five two thousand twenty two, twenty eight five two thousand twenty two, एक दस नाइनटीन ट्वेंटी एट, एक चार राशि कुंडलियों को देख लीजिएगा। इसमें हमको ठीक से पता चल रहा है शुक्र ग्रह का संचार मिथुन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा राशिफल तो देता है, क्योंकि शुक्र तो मिथुन राशि वालों के लिए योग कारक है, फिफ्थ लॉर्ड है, वो उच्च ग्रह बन के मीन राशि में रहता है। महीने का स्टार्टिंग में, महीने का एंड में वो ग्यारह प्लेस में आ जाता है, इलेवेंथ इलेवेंथ प्लेस में आता है मेष राशि को, वो भी अच्छा है। सो शुक्र का संचार बहुत अच्छा करता है मिथुन राशि वालों को। इसके साथ साथ राहु ग्रह का संचार भी अच्छा है, वो इलेवेंथ प्लेस में है मेष राशि में। इसके साथ मिथुन राशि का भाग्याधिपति शनि, शनि कुंभ राशि में स्वस्थान में है, वो भी अच्छा है। इसके साथ साथ गुरु भी टेंथ प्लेस में, दसवीं घर में, वो भी स्वस्थान में है गुरु। ऑलमोस्ट फोर प्लैनेट्स, चार ग्रह बहुत अच्छे पोजीशन में मिथुन राशि वालों के लिए एटी फाइव परसेंट अच्छा है। सो कैटेगराइज करते हैं तो एजुकेशन में जो रहता है, विद्यार्थी लोग रहते हैं, उन लोगों को बहुत अच्छा होता है। कैंपस इंटर में सिलेक्शन होने का चांसेस है, ग्रेजुएशन कंप्लीट करके पोस्ट ग्रेजुएशन जाने वालों के लिए अच्छा है। वो भी टेक्नोलॉजी जो पढ़ते हैं, artificial intelligence, aeronautical intelligence, aeronautical engineering, space research, थोड़ा हाई एडवांस टेक्नोलॉजी करके बोलते हैं ना, उसमें जो जो पढ़ते रहते हैं कैंपस इंटर में सेलेक्ट होने का चांसेस रहता है, हायर एजुकेशन चांसेस है। पीएचडी पढ़ने के लिए को जो सोचते हैं उनको अच्छा है। शुक्र ग्रह उच्च है, उसके लिए तो फिनेंशियल डिपार्टमेंट में जो रहता है, फिनेंशियल पढ़ने के लिए सोचता है, master of financial services, master of financial administration, business भी चालू रहता है, एमबीए, इसके साथ साथ सीए करने वाले, इन सब लोगों का स्टूडेंट कैटेगरी में अच्छा रहता है, वो भी आ, काम करने वाले के लिए भी अच्छा रहता है। So almost private sector, government sector, abroad में काम करने के लिए जा रहे हैं, जो काम छोड़ के दूसरा काम के लिए सोच रहे हैं, उन लोगों के लिए भी अच्छा है। ऑलमोस्ट कैटेगराइज करके देखते हैं तो एजुकेशन और वर्क अच्छा रहता है। बिजनेस में देखते हैं तो एग्रीकल्चरिस्ट को बहुत अच्छा है, कॉन्ट्रैक्टर्स को बहुत अच्छा है, जो घर बना के देते हैं ना उनको अच्छा है, लैंड डेवलपमेंट्स करते हैं ना उन लोगों के लिए नॉर्मल है। सो ऑलमोस्ट फिनेंशियल पोजीशंस बहुत अच्छा रहता है। जो वाइफ एंड हस्बैंड अंडरस्टैंडिंग रहता है, पैचअप होने का जब बहुत ज़्यादा चांसेस है। इसके साथ साथ जो बच्चों के बारे में सोचते हैं सो उन लोगों को प्लान में रहता है, उन लोगों के लिए भी गुड न्यूज़ है। इसके साथ साथ जो शादी के लिए देखते रहते हैं अच्छा मैच मेकिंग, सो शादी के लिए मैच मेकिंग के लिए तैयार रहते हैं, कोई नहीं मिलते रहता है, मैच मेकिंग होने का चांसेस रहता है, अच्छा संबंध मिलने का चांसेस रहता है। इसके साथ साथ ऑलमोस्ट सभी कैटेगरी को टच किया है। एक पंद्रह परसेंट थोड़ा प्रॉब्लम करके बोला ना, इसके बारे में हम बोलते हैं तो हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स, वो भी बुजुर्गों को हेल्थ रिलेटेड का थोड़ा प्रॉब्लम है। जो छोटे छोटे बच्चे मिडल मिडल एज का रहता है ना, उन लोगों के लिए उतना प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि राहु ग्रह को क्रॉस करके सूर्य और चंद्र आते हैं ना, सूर्य रिप्रेजेंट्स फादर ग्रैंडफादर, चंद्र रिप्रेजेंट करता है मदर एंड ग्रैंड मदर। उन लोगों का हेल्थ में वो भी specially heart related, nerves related थोड़ा प्रॉब्लम होने का चांसेस है। ये सभी प्रॉब्लम से बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, सो इसके लिए तो एक अच्छा उपाय है। आ, मिथुन राशि का अधिपति है बुध, बुध ग्रह। बुध ग्रह का अधिदेवता है महाविष्णु। महाविष्णु का temple, बालाजी का temple, लक्ष्मी नरसिंह का temple, सो कृष्ण राम इनका temple जाके जितना हो सकता है तुलसी दे के पूजा करके आना, अभिषेक के लिए दे के आना, जितना हो सकता है उतना कर लेना अच्छा रहता है। इसके साथ साथ एक महाविष्णु का वाहन है गरुड़। सो गरुड़ पक्षी के लिए जितना हो सकता है उतना नेशनल जू अथॉरिटी वेबसाइट में जाके एक डोनेशन कर सकते हैं। ओनली गरुड़ पक्षी नहीं है, पक्षी संकुलन जितना रहता है हो सकता है तो पैरेट्स रहता है ना, पैरेट्स के लिए आप जितना हो सकता है तो डोनेशन कर सकता है। इसके साथ साथ छोटे छोटे बच्चे पढ़ते हैं ये अनाथालय में, उनको जितना हो सकता है ग्रीन कलर का सॉरी स्टडी मटेरियल्स देना, यूनिफॉर्म्स देना, कपड़े देना। वैसे बुजुर्ग जो अनाथालय में रहते हैं उनको ग्रीन कलर का सब्जी, हरा रंग का सब्जी जो कुछ है वेजिटेबल्स उनको दे के आना। ये सभी करने से जो मिथुन राशि वालों के लिए अच्छा फल है वो बढ़ता जाएगा, जो बुरा फल है वो कम होता जाएगा। ऐसा होना है करके हम भी सिद्धि विनायक sharabeshwar स्वामी से प्रार्थना करके फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु, सर्वे जना सुखिनो भवन्तु, वसुधैव कुटुंबकम।